आज का पहला प्रश्न है, बागवानी में प्रतिष्ठित कृषि नेतृत्व पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है? तो नागालैंड को दिया गया है दोस्तों। और कृषि पुरस्कार किसे दिया गया है? महाराष्ट्र को। और बागवानी में कृषि नेतृत्व पुरस्कार किसे दिया गया है? तो नागालैंड को दिया गया है। अब नागालैंड को दिया गया है तो देखो, नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा। नागालैंड के गवर्नर कौन है? ला गणेशन। नागालैंड के मुख्यमंत्री कौन है? तो नेफ्यू रियो हैं नागालैंड के मुख्यमंत्री। नागालैंड में राज्यसभा एक है और लोकसभा कितना है? तो एक है मेरे दोस्तों। देखो, नागालैंड की स्थापना कब हुई? एक दिसंबर उन्नीस को। और नागालैंड में विधानसभा सीट है साठ। असम, मेघालय, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में विधानसभा सीट कितना है? साठ है। इटंकी राष्ट्रीय उद्यान, रंगपहर वन्य जीव अभ्यारण्य, फकीम वन्य जीव अभ्यारण्य नागालैंड में है। और नागालैंड में दो प्रमुख जनजाति है, नागा और नबुई। देखो, नागालैंड की सीमा लगती है असम से, अरुणाचल प्रदेश से, म्यांमार से और मणिपुर से नागालैंड की सीमा लगती है। अगला प्रश्न हमारा है, विराट रामायण मंदिर के दूसरे चरण का काम शुरू हुआ है। विराट रामायण मंदिर के दूसरे चरण का काम शुरू हुआ है, यह किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों, यह बिहार में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में बन रहा है और आपको इमेज में दिख रहा होगा दोस्तों, यही आपका है बिहार का, बिहार में आपका विराट रामायण मंदिर, जो विश्व का सबसे ऊंचा रामायण मंदिर है। तो मेरे दोस्तों, बिहार, देखो बिहार की राजधानी क्या है? पटना। दोस्तों, बिहार के गवर्नर कौन है? राजेंद्र आर्लेकर। और बिहार के मुख्यमंत्री है नीतीश कुमार। बिहार में राज्यसभा सोलह है और लोकसभा चालीस है। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य, कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य, पंत वन्य जीव अभ्यारण्य, संजय गांधी वन्य जीव अभ्यारण्य, भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य, विक्रमशिला डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ है? बिहार में। और विक्रमशिला डॉल्फिन अभ्यारण्य जो है ये बिहार के भागलपुर जिले में है। देखो, बिहार के उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? 445 किलोमीटर। और बिहार के पूर्व से पश्चिम की चौड़ाई कितनी है? तो चार सौ तिरासी किलोमीटर है। तमासीन जलप्रपात और ककोलत जलप्रपात बिहार में है। बिहार में एक झील भी दोस्तों है जो रामसर में भी शामिल है, कांवर झील। कांवर झील बिहार के बेगूसराय में है। बिहार के मुख्य लोक नृत्य के बारे में अगर बात किया जाए तो जाट जटिन, कजरी, सोहर खिलौना, झुमेरी और झिझिया ये बिहार का मुख्य लोक नृत्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला है पश्चिम चंपारण और छोटा जिला कौन सा है? तो शिवहर है। बिहार के प्रथम राज्यपाल थे जयराम दास दौलत राम और बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो श्री कृष्ण सिंह थे बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री। बिहार की सीमा लगती है पश्चिम बंगाल से लगती है, उत्तर प्रदेश से लगती है, नेपाल से लगती है और झारखंड से लगती है बिहार की सीमा।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी, हाल ही में किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी जेम्स एंडरसन ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो इंग्लैंड दोस्तों, इंग्लैंड के क्रिकेट खिलाड़ी हैं जेम्स एंडरसन, जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। अच्छा दोस्तों, अभी इंग्लैंड में हाल ही में चुनाव हुआ था, तो इंग्लैंड के नए प्रधानमंत्री, इंग्लैंड के नए वित्त मंत्री कौन बने हैं? इस दोनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। दोस्तों अब क्रिकेट, तो क्रिकेट के महत्वपूर्ण स्टेडियम को देखते हैं। चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में है, चेपक स्टेडियम चेन्नई में है, ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में है, चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में है, Arun Jaitley stadium Delhi, Rajiv Gandhi stadium Hyderabad, Barabati stadium Cuttack, Wankhede stadium Mumbai, Keenan stadium Jamshedpur, Melbourne stadium Australia, Perth Brisbane stadium कहाँ है? तो ऑस्ट्रेलिया में है। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो क्रिकेट है। क्रिकेट में महत्वपूर्ण ट्रॉफी कौन कौन से मिलते हैं? तो Ranji trophy, Irani trophy, Vijay Hazare trophy, Moin Dawla gold cup, Cooch Behar cup, Duleep trophy, Rohinton Baria cup, GD Birla trophy और देवधर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है मेरे दोस्तों। विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम का नाम क्या है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम। विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है दोस्तों? तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, जो गुजरात के अहमदाबाद में है और अहमदाबाद है साबरमती नदी के किनारे। अहमदाबाद को बोलते हैं भारत का बोस्टन, भारत का मानचेस्टर अहमदाबाद को बोलते हैं। देखो, वर्ल्ड में क्रिकेट को कंट्रोल करती है आईसीसी, अर्थात इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसका हेडक्वार्टर दुबई में है। और इसकी स्थापना आईसीसी का की कब हुई थी? तो 1909 में आईसीसी की स्थापना हुई थी और आईसीसी के चेयरमैन है ग्रेग बार्कले। तो दोस्तों, भारत में क्रिकेट को कंट्रोल करती है बीसीसीआई। बीसीसीआई का फुल फॉर्म है board of control for cricket in India. इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसकी स्थापना 1 दिसंबर 1928 को हुई और इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो रोजर बिन्नी है बीसीसीआई के प्रेसिडेंट। दोस्तों दोस्तों जरा आप बता दो कमेंट बॉक्स में कि बाराबाती स्टेडियम कहाँ है। मैंने तुरंत बताया अभी आपको है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में मैंगो फेस्टिवल 2024 की शुरुआत हुई है? दोस्तों उत्तर प्रदेश में हुआ है। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में मैंगो फेस्टिवल 2024 की शुरुआत हुई है। और लखनऊ दोस्तों कौन से रिवर के किनारे है? तो लखनऊ है गोमती रिवर के किनारे और ये यूपी की राजधानी है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। और उत्तर प्रदेश के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। यहाँ पर राज्यसभा 31 है, लोकसभा 80 है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, हस्तिनापुर वन्य जीव अभ्यारण्य, रानीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य, सुर सरोवर वन्य जीव अभ्यारण्य, बखीरा वन्य जीव अभ्यारण्य, पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान और अमानगढ़ बाघ रिजर्व उत्तर प्रदेश में है। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर में है। भारतीय दलहन शोध संस्थान कानपुर में है।
औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। बीरबल सहनी जीवाश्म विज्ञान संस्थान लखनऊ में है। और सिडबी का हेडक्वार्टर कहाँ है? लखनऊ में। सिडबी का फुल फॉर्म आप बताओ कमेंट बॉक्स में। सिडबी की स्थापना कब हुई? 2 अप्रैल 1990 को। राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कहा गया है कानपुर को। कानपुर है गंगा रिवर के किनारे। अयोध्या है सरयू रिवर के किनारे। कन्नौज है गंगा रिवर के किनारे दोस्तों। दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में लाहौर उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? तो आलिया नीलम बनी है लाहौर उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश। और दोस्तों, पाकिस्तान में लाहौर है तो पाकिस्तान की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। पाकिस्तान की राजधानी क्या है? तो इस्लामाबाद है। पाकिस्तान के प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अली जरदारी। और पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो शहबाज शरीफ है दोस्तों। दोस्तों, भारत और पाकिस्तान के बीच रेडक्लिफ लाइन है। भारत और चीन के बीच मैकमोहन लाइन है। अमेरिका और कनाडा के बीच उनचासवीं समांतर रेखा है। उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच अड़तीसवीं समांतर रेखा है। दोस्तों, हिंडनबर्ग रेखा कौन से दो देश के बीच है? हिंडनबर्ग रेखा कौन से दो देश के बीच है, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने आईटी सक्षम युवा योजना की शुरुआत की है? आईटी सक्षम युवा योजना का उद्देश्य है युवाओं को नौकरी प्रदान करना और पहले चरण के तहत दोस्तों पाँच हज़ार युवाओं को इस योजना के तहत नौकरियाँ मिलेगी। तो ये जो योजना शुरू हुआ है, ये हरियाणा में शुरू हुआ है। कहाँ शुरू हुआ है? आईटी सक्षम योजना दोस्तों, तो हरियाणा में शुरू हुआ है आईटी सक्षम युवा योजना। अब हरियाणा की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। दोस्तों, चंडीगढ़ का वास्तुकार कौन है? तो ली कार्बुजियर है चंडीगढ़ का वास्तुकार, जो फ्रांस का था ली कार्बुजियर। चंडीगढ़ पंजाब की भी राजधानी है और हरियाणा की भी राजधानी है। अच्छा, पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। हरियाणा के गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। हरियाणा के मुख्यमंत्री है नायब सिंह सैनी। हरियाणा में राज्यसभा पाँच है, लोकसभा दस है। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में है। खापरवास वन्य जीव अभ्यारण्य, भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य, ये भी हरियाणा में है। सौरिहंद नहर सतलज नदी पर हरियाणा में है। नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है ये करनाल में है दोस्तों। दोस्तों, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर हरियाणा के गुरुग्राम में है। और गुरुगांव में ही दोस्तों, भारत में दोस्तों दोस्तों गुरुगांव गुरुगांव में ही मस्तिष्क अनुसंधान संस्थान है। पैसा बाजार डॉट कॉम का हेडक्वार्टर जो है वो गुड़गांव में है। गुरुग्राम में ही भारत का पहला अनाज एटीएम बना था, अन्नपूर्णा एटीएम दोस्तों। गुरुग्राम में ही दोस्तों भारत का पहला हेली हब बना, जहां हेलीकॉप्टर की सारी सुविधाएँ उपलब्ध है। दोस्तों, अगला प्रश्न है, पूर्वी भारत का पहला दिव्यांग विश्वविद्यालय किस राज्य में खुलेगा? पूर्वी भारत में दोस्तों चार राज्य हैं। पूर्वी भारत में चार राज्य हैं, चारों राज्य आपको ऑप्शन में दिख रहे होंगे, झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा। तो पूर्वी भारत का पहला दिव्यांग विश्वविद्यालय जो खुलेगा ये झारखंड में खुलेगा। कहाँ खुलेगा? झारखंड में। दोस्तों देखो झारखंड की राजधानी क्या है? रांची। झारखंड में भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान का हेडक्वार्टर जो है ये कहाँ है? तो रांची में है। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान धनबाद में है। राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जमशेदपुर में है और जमशेदपुर जो है ये स्वर्ण रेखा रिवर के किनारे है। हुंडरू जलप्रपात स्वर्ण रेखा नदी पर है। दोस्तों मुंडा जनजाति जो है ये छोटा नागपुर पठार के पास बसी हुई है और इसी रांची के छोटा नागपुर पठार से स्वर्ण रेखा नदी निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तिलैया परियोजना बालाकर नदी पर है। जमशेदपुर स्वर्ण रेखा नदी के किनारे है। दोस्तों इस्पात नगरी और भारत का पिट्सबर्ग जमशेदपुर को कहते हैं। देखो झारखंड के गवर्नर कौन है? तो सीपी राधाकृष्णन है और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन। झारखंड की राजधानी है रांची और यहाँ पर राज्यसभा छह है और लोकसभा चौदह है। पलामू अभ्यारण्य, बेतला राष्ट्रीय उद्यान, पालकोट वन्य जीव अभ्यारण्य, दालमा वन्य जीव अभ्यारण्य और पारसनाथ वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये झारखंड में है। अगला प्रश्न है, संविधान हत्या दिवस हर साल कब मनाया जाएगा? संविधान हत्या दिवस दोस्तों मनाया जाएगा 25 जून को। कब मनाया जाएगा मेरे प्यारे लाल एवं लालियो संविधान हत्या दिवस? तो आप क्या बोलोगे? 25 जून को मनाया जाएगा दोस्तों। अब 25 जून को ही क्यों मनाया जाएगा? क्योंकि 25 जून 1975 को दोस्तों क्या किया गया था? तो राष्ट्रीय आपात घोषित किया गया था। इसी कारण से 25 जून को संविधान हत्या दिवस मनाया जाएगा। देखो दोस्तों, राष्ट्रपति शासन जो राष्ट्रपति के द्वारा जो आपात लगाया जाता है वह तीन तरह का होता है। एक है राष्ट्रीय आपात जो अनुच्छेद तीन सौ बावन में है, एक है राज्य आपात अर्थात राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में है, और वित्तीय आपात जो अभी तक एक बार भी नहीं लगा है ये अनुच्छेद 360 में है। राज्य आपात दोस्तों लगभग 120 से अधिक बार लग चुका है और राष्ट्रीय आपात जो लगा है ये तीन बार लगा है। अंतिम बार लगा था 25 जून 25 जून 1975 को। तो आइए जानते हैं तीनों बार कब कब लगा और किस किस कंडीशन में लगा है। तो देखो दोस्तों, अभी तक अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग तीन बार किया गया है और इन तीनों उद्घोषणा से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य जो है आपके वो इस प्रकार है। पहली बार 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को आपात की घोषणा की गई थी। इसका कारण था कि सितंबर उन्नीस सौ बासठ में चीन ने नेफा क्षेत्र पर आक्रमण कर दिया था। नेफा, उसी नेफा को आप जानते हैं अरुणाचल प्रदेश के नाम से। तो पहली बार दोस्तों कब लगाया गया था राष्ट्रीय आपात? तो याद रखना 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को कारण था चीन का अरुणाचल प्रदेश के पास में आक्रमण करना। दूसरी बार कब लगाया गया था? तो दूसरी बार दोस्तों इसकी इसकी उद्घोषणा की गई थी दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में।
कब किया गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था, जब पाकिस्तान द्वारा भारत के विरुद्ध अघोषित युद्ध छेड़ने के कारण ऐसा किया गया था। और तीसरी बार दोस्तों राष्ट्रीय घोषणा, राष्ट्रीय आपात की घोषणा कब की गई थी? तो याद रखना 25 जून 1975 को की गई थी। क्यों की गई थी? तो आंतरिक अशांति के कारण दोस्तों। और यह उद्घोषणा वापस कब ली गई थी? तो इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर को यह उद्घोषणा वापस ले ली गई थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, राष्ट्रीय आपात का वर्णन तीन सौ बावन में है और अभी तक इसका प्रयोग तीन बार हुआ है। कब कब हुआ है? तो पहली बार हुआ उन्नीस सौ बासठ में, दूसरी बार हुआ उन्नीस सौ इकहत्तर में और तीसरी बार हुआ उन्नीस सौ पचहत्तर में। दोस्तों, राज्य आपात तीन सौ छप्पन अनुच्छेद में है और अभी तक एक सौ बीस से अधिक बार लग चुका है। और वित्तीय आपात का वर्णन तीन सौ साठ में है, अभी तक एक बार नहीं लगा है। मलाला दिवस कब मनाया जाता है? मलाला दिवस मनाया जाता है बारह मार्च को दोस्तों। देखो, नोबेल पुरस्कार दिया गया था मलाला यूसुफ जई को शांति के क्षेत्र में। इन्होंने बच्चों के लिए बहुत सारा काम किया दोस्तों। तो इनको शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो दिया गया था वो कब दिया गया? तो 2014 में दिया गया था। कब दिया गया था? 2014 में दोस्तों। और इन्हीं की जन्म दिवस को चिन्हित किया गया है 12 मार्च को दोस्तों। तो मलाला दिवस कब मनाया गया? 12 मार्च को। मलाला यूसुफ यूसुफ जई का जन्म 12 जुलाई उन्नीस सौ को पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के स्वात ज़िले में हुआ था। अब दोस्तों जुलाई महीने में और कौन कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए हैं? तो राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस एक जुलाई, चार्टर्ड अकाउंटेंट डे एक जुलाई, राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस एक जुलाई, राष्ट्रीय सहकारिता दिवस कब मनाया गया है? तो एक जुलाई को मनाया गया है। विश्व खेल पत्रकार दिवस दो जुलाई, वर्ल्ड यूएफओ डे दो जुलाई, अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्ति दिवस तीन जुलाई, अमेरिकी स्वतंत्रता दिवस चार जुलाई, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस छह जुलाई, विश्व जूनोसिस दिवस कब मनाया गया है? तो छह जुलाई को मनाया गया है विश्व जूनोसिस दिवस। दोस्तों, वैश्विक क्षमा दिवस सात जुलाई, विश्व चॉकलेट दिवस सात जुलाई, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस दस जुलाई और विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया गया है? तो ग्यारह जुलाई को मनाया गया है। अगला प्रश्न है, प्रवासियों के लिए सबसे किफायती देशों की सूची में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो वियतनाम है प्रथम स्थान पर और वियतनाम की राजधानी हनोई है। दूसरे स्थान पर दोस्तों कोलंबिया है, तीसरे स्थान पर मलेशिया है और भारत का स्थान इसमें सेवन नंबर पर दोस्तों है। तो ये था आज का हमारा महत्वपूर्ण करंट अफेयर। अब जरा हम पिछले दिन के करंट अफेयर को रिवीजन करते हैं। विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया गया और थीम था किसी को पीछे न छोड़े सभी की गिनती करी। हाल ही में कौन सा देश कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन का पांचवा सदस्य बना है? तो बांग्लादेश बना है। यूनेस्को ने कितने नए बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किए हैं? तो ग्यारह। अभ्यास पीच ब्लैक का आयोजन किस देश में हो रहा है? तो ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है मेरे प्यारे दोस्तों।
उदार शक्ति सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत और मलेशिया के बीच हुआ। हाल ही में किस देश के एटना और स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी फटने से कैटेनिया हवाई अड्डा बंद कर दिया गया? तो इटली में दोस्तों। किस राज्य के जगन्नाथ मंदिर को श्वेत शिवालिक के नाम से जानते हैं? तो उड़ीसा के जगन्नाथ मंदिर को श्वेत शिवालिक के नाम से जानते हैं। दोस्तों, कल मैंने आपसे तीन प्रश्न किया था कि सड़क सुरक्षा कार्य योजना अपनाने वाला भारत का पहला राज्य राजस्थान है। हज समिति की देखरेख किस मंत्रालय के पास चली गई? तो अल्पसंख्यक मंत्रालय के पास चली गई। बीएसएफ और एसबीआई ने कहा गो विद द ट्रीज वृक्षारोपण अभियान की शुरुआत की है? तो श्रीनगर में मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। आज का आपका तीन प्रश्न है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। किस देश के एटना और स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी पटने से कैटेनिया हवाई अड्डा को बंद कर दिया गया है? अभ्यास पिच ब्लैक का आयोजन किस देश में हो रहा है? और उदार शक्ति सैन्य अभ्यास 2024 का आयोजन भारत और किस देश के बीच होता है? तो इस तीनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। ये था हमारा आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच मेरे प्यारे लाल एवं लालियो।